चले सीदेरो कलीती रायपूर का बड़ी ख़़र आपको ेशबाहन होगा है स्वापनिल गौर्खेड़ी जादा जानकारी के लिए हमारे सही होगी हमारे साजुर गया स्वापनिल हर बार की तरह क्या लग रहा है इस बार अमिशा पहुच जाएंगे या कुछ और व्यवधान आ सकता है जी देखिए इस बार जो अमिशा का दोरा है वो तैप माना जा रहा है क्योंकि नरिंद्र मोदी 30 तरीक ब्लासपूर के दोरे पर है उसके पहले अमिशा का दोरा होगा और इस बार बाजपा की जो चुनावी रणनीती है जो काम चल रहा है उसको लेकर संख्शा की जाएकि इसके साथ ही जो तीसरी सूची को लेकर भी इस दोरे पर मंधन किया जाएगा क्योंकि दूसरी सूची पर जो है लगातार मंधन हो चुका है और इसको लेकर ये माला जा रहा है कि दूसरी सूची जो है एक दो दिन में आ सकते हैं लेकिन तीसरी सूची को लेकर कल अमिश्य अपने दोरे पर जो है मन्थन करेंगे और जो सर्वे हुए हैं पांच इस्तर पर जो सर्वे हुए हैं उसके अधार पर तिसरी सूची तैयार करने को लेकर कल मन्थन किया जाएगा और इसके साथ ही चुकी 30 सितंबर को प्रधान मंद्री डरेंद मोधी का ब्लासपूर दोरा है परिवरता नियादर के समापन कारिकरम में शामिल होंगे तो उसके तैयारियों को लेकर भी अमिशा कल जो है यहां के जो प्रदेश के जो पदादिकारी हैं उनके साथ जो है चर् तो कल यह कहा जा रहा है कि केंद्री ग्रैमंद्री अमिशाह पहुचेंगे जिस तरह से प्रधान मंद्री नरेंद मोधी भी आगामी दिनों में आने वाले हैं बीचेपी की परिवरतन याजरा के समापन पर उस अबसर पर अब देखना होगा किस तरह की तैयारियां होती है बने रही है आप हमारे साथ सब्सक्राइब